है लो गाईस आपका स्वागत है आपके अपनी चैनल टॉप से और तूडे में आज हम डिसकस करने वालने रेल विकास निगम लिम्टेट इसे स्टॉप में देखें तो आज के दिन एक रुपे चालिस पैसे की गिरावट देखने को मिली है और ये स्टॉप आल्मोस्ट दो परसेंट से भी उपर की गिरावट दिखाता हुआ नजर आ रहा है हम इस वीडियो में ये डिसकस करने वाले हैं कि इस स्टॉप में फ्यूचर में क्या टार्गिट बंतो ये नजर आएंगे और हमें इस टॉप लोस कहां पे ट्रेड करके चलना चाहिए सबसे पहले अगर हम टेकनिकल चार्ट पर आएं तो कुछ इस परकार का चार्ट पैटर्ण देखने को मिलागा जहां पर पीछे की एक हपते में इस स्टॉप में 9% से भी उपर की रैली देखने को मिल रही है और एक महिने में इस स्टॉप में 13% की गिरावट देखने को मिलिया है लॉंग टर्म का चार्ट पैटर्ट देखने तो इस स्टॉप में एक कोस्ट्यू ट्रेंड देखने को मिलागा जहां पर इस स्टॉप में 6 माइने में 90% के रिटन दिखाता हुआ नजर आ रहाएगा और अगर आप इस स्टॉप में उपरी लेबल पर देखने तो इस स्टॉप में एक डबल सपोर्ट बॉटम बनता हुआ नजर आ है एक क्यासी रुपे 50 पैसे इस स्टॉप में डबल सपोर्ट बॉटम मना उपरी लेबल पर इस स्टॉप में एक दबाव देखने को मिल रहाजा जहां पर देखें तो इस स्टॉप में नीचे का इक स्टॉप में भाटम बनता हुआ नजर आ रहाए यहाँ सिसे price पर दो बार इस टॉक ने touch करने के बाद एक बड़ा reversal देखने को मिलाएगा और आप देखें तो इसे stock में े उप्री लेबल पर दबाओ देखने को मिलाएगा तो अगर आप इस stock में long term का व्यू रखेंगे तो around 70 रुपे कि एक बड़े stop pengiya के साथ उपर के short term target 68 रुपे तक के लिए आप इसी stock को hold करके चल सकते हैं, इस stock में एक stop loss के साथी stock को trade करें, वहाँ पर एक अच्छा return देखने को मिलेगा, ये वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को like, subscribe करें, वीडियो देखने के लिए आपका देखने बात, करें, आपका लेखने की।